एसईसीएल की दीपका कोल परियोजना में कार्यरत ठेका श्रमिक उस वक्त आक्रोशित हो उठे जब खदान में नियोजित एक ठेका कंपनी के बाउंसर ने ट्रक चालक की पिटाई कर दी। मारपीट की घटना में चालक का सिर फट गया, जिसके बाद आक्रोशित श्रमिकों ने खदान के भीतर काम बंद हड़ताल कर बाउंसर के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने लगे। इस बीच कर्मचारियों की बाउंसर के साथ हाथापाई भी हुई। एसईसीएल की दीपका खदान में एक बार फिर से विरोध की आग भड़क गई है। खदान में कार्यरत ठेका कंपनी कलिंगा के बाउंसर ने कंपनी के ही चालक के पद पर काम करने वाले एक श्रमिक के साथ मारपीट करते हुए उसका सिर फोड़ दिया। विवाद किस बात को लेकर था, इस बात का पता नहीं चल सका है, लेकिन श्रमिक दिवस के दिन ही हुए इस घटना के बाद अन्य श्रमिक भी आक्रोशित हो गए हैं और काम बंद हड़ताल करते हुए बाउंसर के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने लगे। घायल का नाम प्रेमचंद पटेल है, जो कंपनी के चालक के रूप में काम करता है। मारपीट की घटना के बाद प्रेमचंद को अन्य श्रमिकों का साथ मिला। बाउंसर को हटाने के साथ ही घायल के उपचार और आर्थिक सहायता करने की मांग की जा रही है। दीपका पुलिस को पूरे मामले से अवगत करा दिया गया है। Bureau report, ACN news.